Hello friends, welcome back to another reaction video और मैं हूँ जोती, वेलकम करती हूँ सभी का अपने चैनल में चैनल में नियू है तो make sure चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे साथ ही बैल आइकन को हीट कर दे ताकि मैं जब भी कोई नियू वीडियो डालू तो आपको इसे रोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए So without further delay, let's get start the video So दोसों जैसे कि आप सब जानते ही है कि डबा की जिंदेगी में बहुती खुशी का मौका आया है और वो खुशी और कुशी डबा की खुद की अनिवस्री है जिसकी धूमधाम और जिसकी तयारी वो पिछले एक वहीने से अपने व्लॉग में हमको दिखाई रही है So कुछ ग्लिम्स उनकी एनिवस्री से रिलेटिड आये हैं जो मैं आप सब को दिखाऊंगे आगे चलगे लेकिन उससे पहले हम लोगों को बहुत जादा जरूरी बाते करनी है इसलिए वीडियो को एंट तक जरूर देखना दोस्तों सुनने में यह आया है कि पहले तो डब्बा बैंगन बनी थी और इस बार बनी है टमाटर जी हाँ यह मैं नहीं यह उनको कमेंट करने वाली ओडियंस बोल रही है जिनके सामने डब्बा का थोड़ा सा एक लुक आया है पिशली बार तो भाबी को बहुता था ब्लेम कर दिया गया था कि भाबी ने अपनी ननत को बैंगन बना दिया है पर इस बार तो भाबी भी ने तो इस बार डब्बा को टमाटर किस ने बना दिया तो आप डबबा टमाटर खुद बनी है या डबबा को टमाटर फिल्टर ने बना दिया है ये तो हमें जब पूरा व्लॉग आएगा तभी पता चलेगा फिलाल हमें ये पता है कि लोग अब उन्हें टमाटर के साथ रिजैंबल कर रहे हैं तो आप नए नाम के लिए आप लोग भी रेडी रहना वैसे अकसर ऐसा होता है कि डबबा झब वी कोई पोस्ट करती है उनके कमेंट्स पढने में इतना मज़ा आता है कि रील पे किसी का ध्यानी नही जाता रिल से ज़ादा इंट्रस्टिंग उनके कमेंट सेक्षर होते हैं तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि डबबा किस तरीके से मौधा पहुची थी और मौधा पहुचने के बाद डबबा और डबबा की शर्मीली अम्मी कि उनके स्वागत में इंसान पहले ही भार आके खड़ा हो जाए जैसे कि पता नहीं कौन विया आई पी आने वाला है जिसके इज़त के लिए जिसकी खातिरदारी के लिए जिसके स्वागत के लिए पहले से ही वहाँ पे तैनाज दिया जाए तो एक बार भी मौका इस बात से छोड़ा नहीं, थोड़ी सी टिजा टिहान की मम्मी गेट तक आने में लेट हो गई या गेट तक नहीं पहुंच भाई, क्योंकि वो कीचन का कुछ काम कर रही थी, तो उन्होंने उनको कई बार इस बारे में सुना दिया, कि हम तो यह स्पेशल था नहीं, कि पता नहीं कितने सद्यों के बाद किसी बहन का भरत मिलाब हुआ है, और उसके बहन पहले ही तैनात हो जाया, पहले ही स्वागत में था लिए और दिया पकड़के आरती उतारने लग जाए, ऐसे बड़ा एरोगेंटली उन्होंने पूछा, और एक ब लिए जैब और वैसे देखा देखी उनकी बेटी, जब भी उन्हें पता होता कि कहीं पे कुछ काम करने वाली चीज होगी, तो सबसे पहले वहीं से अपना रस्तान आपते हैं, कभी सस्वाराल के लिए रुकने की बात नहीं कियोंगी कभी सस्वाल में जाने के लिए जाना पड़ेगा तो इससे तो अच्छा है कि मैं अपने सस्राल निकल लेती हूँ वहाँ पर इनके पास हाउज है तो है अराम से बैठके महाँ पर खाने को भी मिल जाएगा तो डबबा बहुत ही शान पंती दिखाती भी वहाँ से निकल गई और बड़ी हजीब सी लगे कि इस तरीके से डॉटर खाला के बच्ची अपनी खुद की मा के साथ भी एव करते हैं यकीन मानू यहां से बैठके हमें खुद भी अच्छा नहीं लगा उन्होंने अपनी मा को ग्रीट तक नहीं किया एक बार गले तक नहीं लगे एक बार हग तक नहीं क्या क्योंकि जिस उ इन बच्चों को को यह समझाए कि यही इनका घर है और आने वाले टाइम पर हो सकता है इनको यहीं पर अपनी बाकी की जिंदगी भी रहना पड़े या गुजारना पड़े या अपनी ममी पापा को देखने के लिए यहीं पर आना पड़े मुंबई रहने और बसने का बच्चे यहां के इतना अंकमफोटेबल होने लग जाए तो आप क्या एक्सपर्ट करो कि कल को यह बच्चे अपने पेरेंट्स को देखने के लिए मौधा आएंगे वही सेम चीज जनाब की जनरेशन में भी हुई कि जनाब और जैसे ही मुंबई शिफ्ट हुए मौधा से लडिन उनके सारे रिष्टे पीछे के पीछे छुट गए ना कभी अपने दादा को देखने आए ना कभी अपनी दादी को देखने आए और वही सब चीज़े क्या इनके यह जो बच्चे वहां पर रह रहे हैं इनको भी कैसे तरीके की सिक्षा दी जा रही है प्योंकि जि जो वाकिया में एक मम्मी के साथ होना चाहिए था तो कल्टी हो गई वहां सा डब्बा रानी कि कहीं मुझे यहां पर काम ना करना पड़े और आप रील पर रील पोस्ट हो रही है बहुत ही जादा एक्साइटेड है बहुत से लोगों को कहना यह भी है कि इतना जादा यह चीज देखी नहीं हो वैल देखी नहीं थी इसलिए इस तरीके से उन्होंने एक्साइटमेंट दिखाया बट ले जा सकती थी क्योंकि इससे कई ज्यादा खर्चा तो यह अपना बहार की चट्र पट्र चीजों में कर लेते हैं एक ब्रैंडड चीज और काफी साधी लो इन्वेस्मेंट होती है लेकिन आल्टू-फाल्टू की चीजों में जरूर करेंगे जो बात में कभी यूज की बिना हो या बाद में इनको फिट भी ना इनको पहनने पर पीना मिलें इनके बॉक्स के अंदर ड्रेस पड़े पड़े पुरानी हो जाए लेकिन इन्वेस्मे पुसी के चलते चलते डबा ने अपना फ्लैट खरीदा और उस समय आपको नजर आता होगा कि अपने पैसे जोड रही है और उन्हों पैसे अपने फ्लैट पे इंवेस्ट किया अब उसके बाद ने अपनी अनिवस्ट्री की प्लैन में अपना अच्छा-कासा पैसा इंवे तो डब्बा को बहुत सारी शिकायते हैं अपनी पहली वाली शादी से और इसी की अगर लिस्ट डब्बा जिसन बनाने बैठेना भी तो हमें थोड़े थोड़े तुकुड़ो में अपने दिल की बास बताती रहते हैं कि इस चीच की कमी रह लागे थी यहाँ इस चीच की क खुलके उन्होंने भी नहीं बताई पर अगर खुलके बतानी वाले बात हो तो वाके में इनकी शादी में कमी तो काफी जादा चीज़ों की थी हाला कि इनकी भावी ने अकेले होने के बावजुद बहुत साली चीज़े मैनेज करने की अपने एंड पर पूरी-पूरी कोशि पर देखे बाव ने अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग अर्पने फणी एकॉर्डिंग दुबारा से अपनी वैडिंग प्लान की है तो अभी वैडिंग व्लोग देखे मज़ा आएगा पता तो चले कि डबा ने ऐसा कौन सा बुल खिला दिया अपनी भावी की को शूट करने के लिए डबा खुद भी एक्साइटेड है और ओडियोंस भी एक्साइटेड है कि देखे तो कि डबा ने अपने दिमाग से इस बार किया है वो डबा ने कैसा किया है और कहां तक किया है शायद बोल रहे हैं कि यह भी रीजन हो सकता है कि इसलिए भी इनकी भी नहीं आई क्योंकि इस बार इनकी भाबी घो फील कराए ही ने गई वो गारजन वाला बीएव यह व ही नहीं गयि इस बार सारे arrangement डब्बा ने और फणी ने अपने आप से करे हैं आपने खुद भी देखा हुआ कि उन्होंने किसी की भी किसी भी चीज में इस बार कोई भी राये नी ली जहां डब्बा एक सुई तक की चीजों में अपने भया भाबी की राये के बिना कुछ करती नी थी वहां पर डब्ब की विदाई के बाद डब्बा के सस्राल वे गई थी तो मापे फूट फूट के रोने लगी थी और उस समय डब्बा की आँक से किसी के लिए भी एक भी आँसु ने गिरा डब्बा बिल्कुल नॉर्मल थी चुपती और भाबी को चुप कर आ रही थी लेकिन रोई नहीं ड तो कुछ नब कुछ तो रीजन रहे होंगे क्योंकि पिपी का अपनी फैमिली के मामले में काफी जाधा पदस्व भी है और इमोशनल भी है और इस डब्बा को तो उसने बिल्कुल अपनी चोटी बहन की तरह ही हमेशा से ट्रीट किया है और हमेशा से प्यार किया है का व्लॉक चला जाए हिट हो जाए यूट्यूब में अच्छा इंकम इसकी हो जाए एक अच्छी पहचान मिल जाए उसमें इसके भाईया भाभी दोनों ने अपना बहुत-बहुत-बहुत जादा कॉंट्रिब्यूशन दिया है वह सारे कुशन के जवाब भी दिये वह जो है कि हो सकता है वैल यह था मेरा अच्छा रात तक व्लॉग आई जाएगा व्लॉग ना भी आए बट उनकी मेन आउटफिट का तो कोई ना कोई पिच्छर आई जाएगा मजा आएगा देखने में लोगों ने टमाटर अभी से एजियूम कर दिया है ऐसा नाओ को जो एजि लाइक शैनल सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स वाचिंग अर्थ मॉम देरादून